नमस्ते, राधे राधे। उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि मृत्यु प्रमाण पत्र ऑनलाइन बनाना चाहते हैं, तो उनके लिए जो है बहुत ही बढ़िया अपडेट है, क्योंकि जो नया पोर्टल जारी किया गया है जिसके माध्यम से अगर आप मृत्यु प्रमाण पत्र ऑनलाइन बनाना चाहते हैं तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको बताएंगे किस तरह से जो है फॉर्म को भरना है, साथ ही साथ आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होनी चाहिए और किस तरह से आपका जो मृत्यु प्रमाण पत्र है उसको अप्रूव किया जाएगा और किस तरह से आप उसको प्राप्त कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए, मृत्यु प्रमाण पत्र अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको जो है easy to net dot com search करना है। फर्स्ट में आपको easy to net dot com का जो ऑफिशियल वेबसाइट है देखने को मिलेगा, जिसको आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पे आएंगे तो आपको जो है एक सर्च का बटन मिलेगा, जहाँ पे आपको सर्च करना है डेथ, ठीक है। जैसे ही सर्च करेंगे तो आपके सामने देखेंगे कि यहाँ पे जो मृत्यु प्रमाण पत्र और जन्म प्रमाण पत्र के लिए नया पोर्टल जो शुरुआत किया गया है उसका लिंक यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे सभी इन्फॉर्मेशन दी गई है, जिसको चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। सबसे नीचे आने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो भी नया पोर्टल लॉन्च किया गया है वो पोर्टल जो है आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पे फॉर्म अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको जो है लॉगिन के बटन पर क्लिक करके जो भी यहाँ पे जनरल पब्लिक का बटन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको जो है साइन अप करना होता है। तो साइन अप में काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि हम साइन अप जो है किन के नाम से करें। देखिए, साइन अप जो है आप अपने नाम से कर सकते हैं और जितने भी मृत्यु प्रमाण पत्र या फिर जन्म प्रमाण पत्र के लिए आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं उसी लॉगिन आईडी से आप कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो साइन अप के बटन पर क्लिक करके जो भी अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि आपका नाम क्या है, यहाँ पे आपका सेक्स क्या है वो बता सकते हैं, फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ बताएंगे और यहाँ पे नेक्स्ट करके एक छोटा सा जो है आपका प्रोसेस होता है जिसके माध्यम से अपना जो रजिस्ट्रेशन है उसको कर लेंगे। मैंने जब जन्म प्रमाण पत्र का वीडियो बनाया था उस समय ही रजिस्ट्रेशन कर लिया था, तो मैं यहाँ पे आपको लॉगिन करके बताऊंगा। हालांकि कैसे इस पर रजिस्ट्रेशन करना है उसके लिए हमने अलग वीडियो बनाया हुआ है, वीडियो आपको आई बटन में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करते समय जो भी मोबाइल नंबर दिया गया था उस मोबाइल नंबर को डालेंगे, कैप्चा यहाँ पे भरेंगे, जैसे कि जोड़ने के लिए बोल रहा है तो आपको जोड़ना है, घटाने के लिए बोल रहा है तो घटाना है, ठीक है। कैप्चा को डालने के बाद आपको जो है लॉगिन के बटन पर क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया गया है, ओटीपी यहाँ पे डालेंगे, लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे तो आप इस पोर्टल पे लॉगिन हो जाएंगे, ठीक है। लॉगिन होने के बाद कई सारे जो है काम यहाँ से आप कर सकते हैं, जैसे कि किसी का बर्थ का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे उसको जो है रिपोर्ट कर सकते हैं। मैंने इसके लिए वीडियो बनाया था कि आप किसी भी उम्र के हैं और अपना जो बर्थ सर्टिफिकेट है बनाना चाहते हैं तो किस तरह से यहाँ पे रिपोर्ट करके अपना जो बर्थ सर्टिफिकेट है उसको बना सकते हैं। वो वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिलेगा या फिर आप आई बटन को भी चेक कर सकते हैं।
यहाँ पे हम मृत्यु प्रमाण पत्र के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं, तो यहाँ पे आपको डेथ का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको रजिस्टर डेथ का जो है बटन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर दें। अब यहाँ पे जो है कुछ जानकारी आपको फिलअप करना है। सबसे पहले अपना स्टेट बताना है कि आप जो है कौन से स्टेट से हैं। उसके बाद आपका जो प्रमाण पत्र मिलता है ना, उसमें दो भाषा आपको रखनी होती है। तो आप चाहें तो फर्स्ट में इंग्लिश और सेकेंड में हिंदी कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो फर्स्ट में हिंदी और सेकेंड में इंग्लिश कर सकते हैं। तो जो भी आपको अच्छा लगे उसके हिसाब से आप यहाँ पे उसका सिलेक्शन कर लेंगे। जब भी आप फॉर्म को भर रहे होंगे ना, वो डेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये आपका जो है रिपोर्टिंग डेट होता है, मृत्यु का डेट नहीं होता है, तो ऑटोमेटिकली फिल रहेगा, इसमें किसी प्रकार की करेक्शन आप नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे जो है मृतक की जानकारी आपको देना होता है, जिसमें सबसे पहले मृत्यु की तिथि बतानी होती है कि जिनका आप मृत्यु प्रमाण पत्र अप्लाई कर रहे हैं उनका जो मृत्यु है वो कब हुआ है, और फिर दोबारा जो है डेट को यहाँ पे रिकन्फर्म करना पड़ता है। मृत्यु का समय यहाँ पे बताएंगे, उनका जो मृत्यु है कब हुआ है, उनका जेंडर क्या है, मेल है या फीमेल है, उसकी जानकारी बताएंगे। फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ उनका इस कैलेंडर के माध्यम से आपको चूज कर लेना है कि उनका जो डेट ऑफ बर्थ है वो क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे अपने हिसाब से जो भी उनका date of birth Aadhaar card पे होगा उसके हिसाब से आपको फिलअप कर देना है। उनका यहाँ पे वर्ष, माह और दिन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कितना उनका उम्र में डेथ हुआ है। आप चाहें तो घंटे भी दे सकते हैं, अगर आपको पता है नहीं है तो छोड़ सकते हैं। फिर यहाँ पे मृतक जो व्यक्ति है उसका नाम यहाँ पे लिखेंगे। जैसे कि मान लीजिए नाम आप टाइप करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे हिंदी में टाइप हो जाता है, आपको टाइप नहीं करनी होती है क्योंकि हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको लिखना होता है। तो केवल आप इंग्लिश में लिखिएगा तो हिंदी में टाइप हो जाएगा। इसमें किसी प्रकार की कोई मान लीजिए स्पेलिंग मिसमैच होता है तो आप यहाँ से कीबोर्ड दिया गया है जिसकी मदद से आप इसको सुधार भी कर सकते हैं। कोई उनका मिडिल नाम है, लास्ट नाम है तो आप यहाँ पे इस तरह से दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मृतक की नाम की जो है पुष्टि आपको दोबारा करना है, तो जो भी नाम आपने ऊपर लिखा हुआ है ना वही नाम आप यहाँ पे टाइप कर देंगे। मैं इस तरह से टाइप कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद उनके पास अगर आधार कार्ड नंबर है तो यहाँ पे आधार का सिलेक्शन करके आधार कार्ड नंबर ज़रूर दे दीजिएगा, बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। अगर नहीं है तो आप ई I D भी दे सकते हैं, नहीं है तो छोड़ भी सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो देख लीजिएगा आपके कंडीशन में जो भी एप्लीकेबल हो उसके हिसाब से जानकारी भरना है। अब यहाँ पे जो भी मृतक व्यक्ति है ना उनके माता का जो है नाम यहाँ पे लिखना है, जैसे कि फर्स्ट नेम यहाँ पे लिखेंगे। मैं आपको डेमो पर्पज से फॉर्म फिलअप करके दिखा रहा हूँ। फिर यहाँ पे उनका कोई लास्ट नेम है तो यहाँ पे बता देंगे, ठीक है। ऑटोमेटिकली जो है हिंदी में भी यहाँ पे टाइप हो जाता है। अगर कुछ मिस्टेक होता है तो कीबोर्ड दिया गया है जिसके मदद से आप इसको सुधार कर सकते हैं। फिर यहाँ पे उनका mobile number, email ID, Aadhaar number है तो दे सकते हैं, नहीं है तो इसको छोड़ भी सकते हैं, ऐसा नहीं है, मैंडेटरी नहीं है, लेकिन है तो ज़रूर दे दीजिएगा, बहुत बेहतर रहेगा। फिर यहाँ पे पिता की जानकारी आपको देना है कि उनके फादर का नेम क्या है, तो यहाँ पे फादर का नेम लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पे उसको रिकन्फर्म कर देंगे इस तरह से, तो आपका जो है हिंदी में भी टाइप हो जाएगा और इंग्लिश में आप टाइप कर ही रहे हैं। उसके बाद उनका mobile number, email ID, Aadhaar number है तो दे सकते हैं, नहीं है तो इसको भी छोड़ सकते हैं। उनका शादी हुआ है तो उनका जो भी जीवन साथी है उनका नाम क्या है आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि हाँ उनका नाम ये है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे उनका जो आधार नंबर है अगर आपको पता है तो आप यहाँ पे भर सकते हैं। मान लीजिए कोई लेडीज़ है तो उनके हस्बैंड का नेम और कोई जेंट्स है तो उनके पत्नी का नेम यहाँ पे देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे उनका डेट ऑफ बर्थ, जो भी उनके जीवन साथी हैं उनका डेट ऑफ बर्थ आपको बतानी है कि उनका जो डेट ऑफ बर्थ है वो क्या है, ठीक है। तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑटोमेटिकली उनका उम्र भी यहाँ पे ले लिया जाता है। कई बार क्या होता है, कोई पर्सन ऐसा होता है जिसका शादी नहीं हुआ है तो अविवाहित भी आप कर सकते हैं, ये वाला इन्फॉर्मेशन आपको नहीं देना होगा। तो देख लीजिएगा आपके कंडीशन में जो भी एप्लीकेबल होगा वो जानकारी भरना है। अब यहाँ पे मृतक के समय मृतक का जो एड्रेस था वो कहाँ था, अगर इंडिया में था तो बताएंगे इंडिया में कौन से स्टेट, कौन से ज़िला, ठीक है। अगर आउटसाइड इंडिया है, कहने का मतलब कि कहीं विदेश में वगैरह वगैरह उनका डेथ हुआ है, उसका रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पे क्लिक करके बताना होगा कौन से देश में, तो आप ये भी जानकारी बता सकते हैं। तो देख लीजिएगा आपका जो भी कंडीशन होगा उसके हिसाब से यहाँ पे जानकारी को आपको फिल करना है। तो यहाँ पे मैं ज़िला भी सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो उप जिला है उसका सिलेक्शन कर लेते हैं। फिर यहाँ पे आपका ग्राम है कि शहर है वो जानकारी बताएंगे। फिर यहाँ पे अपना जो भी विलेज है, यहाँ पे अपना पिन कोड है वो आपको दर्ज कर देना है, ठीक है। इस तरह से जानकारी आपको फिलअप करना है। फिर यहाँ पे बिल्डिंग नेम पता है तो भर सकते हैं, जैसे ही भरेंगे तो हिंदी में यहाँ पे टाइप हो जाएगा। फिर यहाँ पे हाउस नंबर, स्ट्रीट नेम और पोस्ट ऑफिस पता है तो यहाँ पे भर सकते हैं, ऑटोमेटिकली यहाँ पे हिंदी में ट्रांसलेट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मृतक का जो अस्थायी पता होता है, दो पता यहाँ पे मांगा जा रहा है। एक अस्थायी पता होता है जहाँ पे वो निवास करते हैं, उनका जन्म हुआ है, और एक जहाँ पे उनका मृत्यु हुआ है, ठीक है। तो अगर आपका दोनों सेम है तो आप यहाँ पे यस कर देंगे, और यस करने के बाद यहाँ पे एक बटन मिलेगा जिस पे क्लिक कर देंगे तो दोनों आपका सेम रहेगा, तो यहाँ पे सेम फिलअप हो जाएगा। अलग अलग है तो नो करके अलग अलग जो एड्रेस है आपको फिलअप करना है। बाकी यहाँ पे मृत्यु का जो स्थान है वो बताना है कि उनका जो मृत्यु हुआ है वो कहाँ हुआ है। कई सारे लोग का जो है घर पे ही हो जाता है तो आप घर का सिलेक्शन कर सकते हैं, या फिर अदर भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर मान लीजिए आपका हॉस्पिटल में किसी संस्था में हुआ है तो उसका भी सिलेक्शन आप कर सकते हैं। जिस तरह से अपना इन्फॉर्मेशन देंगे उसी हिसाब से आपको डॉक्यूमेंट भी देना पड़ेगा, इन बातों को ध्यान रखिएगा। तो मान लीजिए किसी का घर पे ही आकस्मिक जो मौत होता है वो हो गया है तो यहाँ पे हाउस पे ही कर देंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखेंगे तो आपका जो भी रजिस्ट्रेशन यूनिट होगा, यानी कि आपका जो भी मृत्यु प्रमाण पत्र है इसी जगह से बनेगा, उसका जो है नाम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। आपको क्या करना है कि इंफॉर्मेशन भरने के बाद सेव एज ड्राफ्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो डेटा है यहाँ पे सेव हो जाएगा। फिर आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी आपका स्टैटिकल इन्फॉर्मेशन है वो आपको भरना है, जिसमें सबसे पहले ग्राम या शहर का नाम बताना है जहाँ पे मृतक का निवास हो, ठीक है। इन बातों का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे उनका जो भी एड्रेस है जहाँ पे उनका निवास है वो जानकारी आपको भर देना है यहाँ पे, ठीक है।
जैसे ज़िला हो गया, ठीक है, उप जिला हो गया, यहाँ पे टाउन है कि ग्राम है वो बता देंगे। फिर यहाँ पे अपना जो भी गांव वगैरह वगैरह है वो यहाँ पे भर देंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि मृतक की जो है जानकारी आपको देना पड़ेगा, जहाँ पे मृतक का जो धर्म है वो कौन सा धर्म से थे, उनका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या था बताएंगे, वो क्या करते थे, वो जानकारी आप यहाँ पे भरेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मान लीजिए मृत्यु से पहले किसी प्रकार की डॉक्टर से उन्होंने दिखाया हुआ था तो बता सकते हैं कि हाँ हमने जो है चिकित्सीय देखभाल में उनका मृत्यु हुआ है। अगर मान लीजिए कोई देखभाल नहीं था तो आप यहाँ पे देखभाल नहीं भी कर सकते हैं, और अनस्पेसिफाइड था तो ये भी बता सकते हैं। तो मान लीजिए अगर ये वाला ऑप्शन को आप सेलेक्ट करते हैं तो इसमें आपको डॉक्यूमेंट देना होगा, जहाँ भी आपने दिखाया था वहाँ से जो मेडिकल डॉक्टर है ना उनसे एक जो है फॉर्म आपको दिया जाएगा, उस फॉर्म पे आपको वेरिफिकेशन करवाकर आपको देना होगा। लेकिन मान लीजिए घर पे हो गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं था, डॉक्टर के देखरेख में नहीं थे, तो आपको ये वाला करना है, ठीक है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या मृत्यु का कारण चिकित्सीय रूप से प्रमाणित किया गया है। अगर प्रमाणित किया गया है तो इसके लिए आपको डॉक्यूमेंट देना होगा, जो भी डॉक्टर देखे होंगे ना वहाँ से आपको डॉक्यूमेंट देना होगा। नहीं होगा तो नहीं के बटन पर क्लिक करेंगे, कोई भी डॉक्यूमेंट आपको नहीं देना है। यहाँ पे बीमारी का नाम आप बता सकते हैं। मान लीजिए कई सारे जो है लोग अलग अलग बीमारी से डेथ करते हैं तो कहीं ना कहीं उनका जो है मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन भी होना चाहिए। लेकिन आपको लगता है कि नहीं उनका इसी तरह से मौत हो गया है, कोई बीमारी हम हमको पता नहीं था, तो यहाँ पे देखेंगे अदर नोट का जो है एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कर देंगे, कोई भी बीमारी का आपको नाम यहाँ पे नहीं देना है। तो अगर मान लीजिए आपने डॉक्टर से दिखाया था, आपके पास उसका डॉक्यूमेंट है, तो आप यहाँ पे बीमारी का नाम भी बता सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद यहाँ पे मान लीजिए जो भी मृतक है वो धूम्रपान करते थे, तंबाकू खाते थे, या फिर गुटखा चबाते थे, या फिर शराब पीते थे, तो इन्फॉर्मेशन आप बता सकते हैं। ऐसा कुछ कंडीशन नहीं है तो यहाँ पे नो करना है, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है डॉक्यूमेंट देना है, डॉक्यूमेंट उसी के हिसाब से देना है जिस हिसाब से अपना जानकारी आप देंगे। सबसे पहले तो एक डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे देना होगा जो कि सभी को देना है, प्रूफ ऑफ एड्रेस, ठीक है। इसमें देखेंगे तो बहुत सारा जो है डॉक्यूमेंट लिस्ट किया गया है, कोई एक डॉक्यूमेंट आपको एड्रेस प्रूफ के लिए देना होगा जहाँ पे उनका मृत्यु हुआ है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंट है, यहाँ पे मैं आधार कार्ड का सिलेक्शन कर लेता हूँ और यहाँ से उसको अपलोड भी कर देता हूँ, ठीक है। इस तरह से आपका जो डॉक्यूमेंट है अपलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि डेट जो है सपोर्टिंग फॉर्म में आपको फॉर्म फोर ए बोला जा रहा है भरने के लिए। तो देखेंगे ये डॉक्यूमेंट जो है मैंडेटरी नहीं है। मैंडेटरी इसलिए नहीं है कि हमने जो भी इनका डेथ का जो आ, मतलब जानकारी दिया हुआ है, जिसमें ये नहीं बताया हुआ है कि इनका जो मृत्यु है ना वो हॉस्पिटल में हुआ है, मेडिकल सुपरविजन के अंतर्गत हुआ है, तो यहाँ पे हमें ये डॉक्यूमेंट देने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आपका उस प्रकार का कंडीशन होगा, जो भी मेडिकल देख रेख में अगर मान लीजिए उस व्यक्ति का मृत्यु हुआ है, तो ये वाला जो है फॉर्म आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो मेरे केस में नहीं देना पड़ रहा है, देख सकते हैं कि मैंडेटरी नहीं है, ठीक। अगर आपके केस में मैंडेटरी है तो इसका एक फॉर्म मिलता है, मैंने यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एक पीडीएफ ही डाउनलोड होगा, जिसमें नीचे जाएंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है फॉर्म फोर ए आपको देखने को मिलेगा, जिसमें जो भी डॉक्टर देखे हुए हैं ना, उनसे ये फिलअप करवा कर आपको सिग्नेचर मोहर करवा कर लानी होंगे और इसको स्कैन करके अपलोड करने होंगे। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, सभी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे भरा जाता है और मृत्यु का कारण क्या है वो बताना होता है। तो टोटल चीज़ यहाँ पे भरकर जो है डॉक्टर आपका जो है ऑथोराइज करते हैं, फिर इसको लाकर यहाँ पे आपको अपलोड करना होता है, ठीक है। तो मेरे कंडीशन में एप्लीकेबल नहीं है तो मैं इसको छोड़ भी सकता हूँ, कोई भी दिक्कत नहीं है। बाकी कोई एडिशनल डॉक्यूमेंट सपोर्ट के लिए देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जैसे उनका पैन कार्ड हो गया या फिर सी जी एस डॉक्यूमेंट हो गया या फिर अदर कोई डॉक्यूमेंट हो गया तो दे सकते हैं, ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो इसको भी छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस यही डॉक्यूमेंट मैंडेटरी है जो कि आपको देना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि सेव कर देना है, आपका डेटा इस तरह सेव हो जाएगा। नेक्स्ट के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी लीगल इन्फॉर्मेशन फिलअप किया हुआ है वो कंफर्म करने का जो है पेज आएगा, जिसमें अपने जानकारी को चेकआउट करना है और चेकआउट करने के बाद नीचे जाकर आपको नेक्स्ट कर देना है। किसी प्रकार की कोई गलती हो गया है तो बैक जाकर उसको सुधार भी कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी आपने स्टैटिकल इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है उसका जो है प्रीव्यू आपको देखने को मिलेगा, जिसमें जो भी आपने जानकारी दिया हुआ है उसको चेकआउट करेंगे, जो भी आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किया हुआ है उसको आप यहाँ पे देखेंगे। उसके बाद जो भी आपका प्रमाण पत्र देखने को मिलेगा वो आप हिंदी में चाहिए या फिर आपको इंग्लिश में चाहिए या फिर दोनों लैंग्वेज में चाहिए, तो आप दोनों का सिलेक्शन करके यहाँ पे टिक करेंगे और टिक करने के बाद आपको जो है कंफर्म के बटन पे क्लिक करना होगा। आपका जो फॉर्म है यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। कंफर्म होने के बाद हो सकता है कि आपको जो है पेमेंट करने का ऑप्शन मिले, जिसके माध्यम से आपको पेमेंट करना होगा, क्योंकि देखिए मैं किसी प्रकार की कोई भी डेटा बिना आ, मतलब का इसको सबमिट नहीं करना चाह रहा है, क्योंकि देखिए ये डेटा जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए मैं यहाँ पे किसी पर्सन का मैं फॉर्म नहीं भर रहा हूँ, बल्कि डेमो पर्पज़ से वीडियो बना रहा हूँ। तो यहाँ पे कंफर्म के बटन पर क्लिक करने के बाद आपका जो है हो सकता है कि पेमेंट मांगा जाए तो आपको पेमेंट करना होगा, और कई बार जो है पेमेंट करने में प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको जो है वेट करनी चाहिए, क्योंकि अभी नया पोर्टल है, कुछ समय लगेगा ये सारे चीज़ों को सॉर्ट आउट होने में। फॉर्म भरने के बाद क्या होगा कि आपका जो भी जानकारी है वो आपके जो भी रजिस्ट्रार होंगे, जो कि यूनिट मैंने आपको दिखाया था, वहाँ पे इसको सेंड कर दिया जाएगा वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। आपका वेरिफिकेशन होगा, वेरिफिकेशन होने के बाद सभी जानकारी सही पाए जाने के बाद आपका जो फॉर्म है ना यहाँ पे अप्रूव कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी आपका एप्लीकेशन वेरिफिकेशन होगा उसकी स्थिति यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट होता है तो उसको आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जो भी आपने खुद से फॉर्म फिलअप किया हुआ है उसकी जानकारी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो कई सारे जो है विकल्प आपको देखने को मिलते हैं, जिसके माध्यम से आप सारी चीज़ों को आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। और जब आपका सारा चीज़ सही रहता है, डॉक्यूमेंट यहाँ पे अप्रूव हो जाता है, तो यहीं से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी जो है नया पोर्टल है, कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे पाना पॉसिबल नहीं है, लेकिन जहाँ तक हमने जानकारी लिया था उसके बिहाफ पे आपको सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हुआ है। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और इस पर बर्थ का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसके लिए हमने अलग वीडियो बनाया था कि आप किसी भी उम्र के व्यक्ति का बर्थ रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, बर्थ सर्टिफिकेट बनाना चाहते हैं तो कैसे बना सकते हैं, उसके लिए ये वाला वीडियो आप देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक देखने को मिलेगा जिसको आप चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।